मेमोग्राफी के बारे में आज बातचीत हो रही है मेमोग्राफी एक एक स्रेय है जिसमें के हम आपके ब्रेस्ट की फोटो खीच रहे है एक स्रेय है आपके ब्रेस्ट का ये ब्रेस्ट के अंदर ट्यूमर और कैंसर पकड़ने के लिए एक टेस्ट है जी हां breast के अंदर आपकी female जो breast है उसके अंदर tumor या cancer पकड़ने के लिए test है males की भी breast हो सकती है उसमें भी जरूर cancer हो सकता है उसके लिए भी mammography की जा सकती है बिल्कुल possible है लेकिन 99% females में की जाती है कैसे की जाती है ये क्यों की जाती है कब की जाती है, preparation कैसे होता है, test कैसे होता है, positive result क्या है, normal result क्या है, risk क्या है, और क्या उससे कोई खत्रा है, करना है, नहीं करना है, यह सारी चीज़े आज आज आपको हम बताएंगे. So, first and foremost, करी कैसे जाती है, right, test करने के लिए, obviously, आपको waist से उपर, waist से उपर आपको नगन होना होगा, आपको उस हालत में आपका यह test किया जाएगा, और इस test का importance ऐसी है कि आपको एक gown दिया जाएगा, बहुत simple सा gown, right, बिल्कुल एक layer of cloth आपको पहना ही जाएगी, जो के, क्या होता है, कई बार हम बहुत सारे layers पहन के होते हैं, तो बहुत सारे layers shadow बना सकते हैं, तो इसलिए आपको एक layer पहनाए जाएगा, कपड़े का, जो आप पहनेंगे, gown, और वो gown से आप x-ray करवा सकते हैं, तो नगन करने के बाद, सिर्फ नगन नहीं रहेंगे, right, very So you will be wearing a cloth, depending upon the equipment, obviously, you will equipment के basis पे आप या तो बैठेंगे या खड़े होंगे, अगर equipment की demand है कि आप बैठे रहें, तो आप बैठे बैठे टेस्स कराएंगे, अगर equipment ऐसा है, जिसमें आपको खड़े रहना allowed है, तो आप खड़े खड़े कराएंगे, right, यह अलग अलग तरीके के equipment के अलटिमेटली आपके breast का x-ray होना, आपका picture होना है, और breast का photo x-ray बहुत सारे angles से लिया जाता है, बहुत सारे angles से और आपको उस बीच x-ray जब लेते हैं, तो आपको कहा जा सकता है, सांस रोकने के लिए, आपकी breath, सांस रोकने के लिए, बीच-बीच में जब भी picture लेते होता है कि सांस लेने से पिक्चर ही जाती है, और फिर लेना पड़ता है, और फिर लेना पड़ता है, इसलिए ना ही लें, और obviously results थोड़े दिन और थोड़े time बाद आएंगे, तो हो सकते है आपको कहा जाए, बाद में आओ, रिजल्ट ले जाओ, इसका मतलब यह नहीं होत हैंगे, clearly results बताने से पहले, अब obviously यह हुआ कि कैसे होता है, अब है types, जी हाँ, इसके भी प्रकार है, इसमें traditional mammography होता है, जिसमें के आपका एक film use होगा, जिसमें बिलकुल routine x-ray होता है, traditional वाला, लेकिन अब digital mammography भी आ चुका है, जो कि एक नई टेकनीक है, और digital mammography में आपक ब्रेस्ट के बहुत augmented, अच्छी वाली image मिलती है, जो कि ना सिर्फ image है, आप उसको manipulate कर सकते हो, आप उसको manipulate उसकी exposure को, उसकी, क्योंकि वो image computer में आती है, तो computer में आप edit कर सकते हो, meaning कि एक हिस्सा जो clear नहीं दिख रहा है, उसको और clear कर सकते हो, उसके brightness, contrast, बढ़ा के कम करके जो के traditional x-ray में possible नहीं है, so digital is obviously better, even normal x-ray में, digital x-ray is obviously better than a traditional x-ray, right, और जितनी young female का होगा, और जितना dense breast होगी, उतना अच्छा और accurate x-ray mammography आता है, right, और obviously, इसमें जरूर important है, अगर diagnosis जल्दी हो जाता है, तो आपका breast cancer से मौत होने का, क्योंकि breast cancer एक खतरनाक विमारी है, जिससे आपकी literally जान जा सकती है, और जल्दी diagnosis हो जाना, सही इलाज हो जाना बहुत जरूरी है, तो एक mammography regular करना बहुत अच्छी चीज है, और एक तीसरा प्रकार है, 3D mammography, तीन dimensional की mammography होती है, digital mammography, जिसमें अभी वो उसमें तीनों तरफ से गुमा गुमा के देख सकते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है कि वो standard या digital mammography से कोई खास तरीके से जादा है, so it is okay, और digital mammography जितनी ही उसकी accuracy है, तो प्रिपेर करने के लिए क्लिए क्लिए आपको भूके पेट आना होगा, क्लिए आपको कैसे आ पर नहीं लगाना है, जब आपकी mammography हो रही, कोई deodorant नहीं, कोई perfume नहीं, कोई powder नहीं, नहीं लगाना है, वरना image की quality में आएगा फर्क, remember, यह कोई नहीं बताता, यह हम बताते है, ठीक है, यह problem कई चीजों को hide भी कर सकती है, कई images को hide कर सकती है, और अगर आपके neck में, chest मे कोई भी jewelry है, neck में या chest area में लंबी-लंबी jewelry तो हटाने परेगा, but obviously jewelry के साथ तो नहीं कर सकते, और अपने doctor को आपको बताना है, compulsory अगर आप pregnant है, या breast feeding कर रहे हैं, और या फिर अगर आपने recently breast में कोई operation या biopsy कराई हुई है, injection लगाया, तो भी अपने doctor को बताना ज़रू Remember that, ठीक है, और तो उसके वज़े से findings दिख सकती है, obviously जब आप test कराओगे, तो आपको थोड़ा सा breast को प्रेस करना पड़ता है, एक plate से कई बार, जब प्रेस करते हैं, प्लेट से वो ठंडा प्रेस कर सकते हैं, और कुछ नहीं, और वो प्रेस करना ज़रूरी होता है, angle से ताकि image अच्छी quality की आए, सबसे बड़ा सवाल कब करते हैं, क्यों करते हैं, सबसे बड़ा सवाल है, क्यों करते हैं और कब करते हैं ये test, देखिए ये test एक screening test है, diagnosis के लिए, आपके breast cancers के लिए, breast lumps के लिए, और बहुत सारे doctors regularly इसको prescribe भी करते हैं, बाहर के देश में, आपक नहीं करते हैं, उनकी मर्जी होती है, कमपल सरी कुछ नहीं है, बाहर तो कमपल सरी है, before having a mammography, आपके doctor आपको उसका pros and cons, risk बताया जाता है, कि हाँ, आपको याद रिखना है, कि आपको breast cancer है तो नहीं, आपके अंदर कोई पुरानी बिमारी तो नहीं है, आपके family में कोई ब इस्ट्री है, तो अगर आपके family में, और वह आप भी कर सकते हो, self breast examination, वह एक अलग topic है, वह बाद में cover किया जाएगा, और अगर breast cancer हो भी जाए, तो early stage में detect हो जाए, इसलिए भी किया जाता है, और जाधा तर women जो 40 की उमर में हो चुके है, वहर साल या दो साल में एक बार क चीस, तो यह अलग-अलग doctor का अलग-अलग मानना है, अलग-अलग जगाओ का अलग-अलग मानना है, हाँ, 40 की उमर के बाद तो हमेशा करना ही चाहिए, और जो 50 की उमर में है, उनको हर साल repeat करना चाहिए, वह recommended है, बिलकुल 50 की उमर के बाद रिस्क बहुत बढ़ जाता है और जिन जो जिनकी MOTHER, Sister जिनकी family में breast cancer हो चुका है उनको ये बहुत जल्दी उमर में जैसा मैंने का 18-20 साल, 25-30 साल की उमर में करा देना चाहिए चुरू करना चाहिए, एक बार करने से नहीं हुआ, हर साल, दो साल में एक बार करना जरूरी है और इसको और भी तीजों के लिए यूज किया जाता है, जिनको अगर आपको एक बार abnormal breast cancer, breast mammogramी abnormal आई, तो second बार करके देख सकते हैं, जो चक लग रहा था, वो बढ़ तो नहीं रहा, वो गांट तो नहीं है, वो क्या है, एक बार थोड़े दिनों बाद repeat करके देख सकते हैं, और अगर आपको breast की कोई बिमारी है, माल लिजे, nipple discharge हो रहा है, breast lump है, breast में दर्द है, breast में dimple है, चमड़ी के उपर, या खून आ रहा है, या nipple में कोई changes हो रहे हैं, तो इन सब के लिए भी memory करके देखा जाता है, कि अंदर कोई और major चीज तो नहीं है, कोई गाठ कोई tumor तो नहीं है, right, obviously, normal result क्या होता है, normal result में breast tissue के अंदर कोई भी किसी भी प्रकार का calcification नहीं होता, there is no sign of any mass or calcification, mass भी नहीं होता है, कोई भी काठ है, कोई भी calcification आए, that is worth looking into, वो जाच करने लायक होती है, abnormal finding में, जैसा मैंने कहा, यही चीज, हमेशा ऐसा नहीं है, कि cancer ही निकलेगा, कई बार benign, benign cancer भी निकलता है, cancer malignant हो सकता है, benign हो सकता है, benign वाला वो है, जो बढ़ता नहीं है, malignant वाला वो है, जो जान ले सकता है, right, so, अगर breast tissue में कुछ मिलता भी है, तो डरने वाली बात नहीं है, आपके radiologist उसको देखेंगे, कि वो एक किस तरह के का gant है, क्या है, आपका cancerous है, कि non-cancerous है, कई बार वो सिर्फ एक cyst हो सकता है, सिर्फ मातर पानी भरी, gant हो सकती है, lump हो सकता है, cyst हो सकता है, well organized, calcifications भी हो सकते है, और calcification कई बार calcium deposit से भी हो सकते है, लेकिन हर ब breast cancer में dense area दिखेंगे, जो breast में पकरिंग दिख सकती है, और भी कई science होते हैं, जो doctor फिर deduce करते हैं, उन सब के findings को correlate करके, right, test ये breast cancer का कई बार magnification या compress करके भी views देखे जा सकते हैं, इसी को confirm करने के लिए और भी test available है, breast का ultrasound available है, breast का MRI exam available है, जो के काफी less commonly किया, MRI तो less commonly होता है breast ultrasound जो mammography है, वो X-ray के जगा भी किया जाता है कई बार, right, आप अपना अभी का mammography पुराने mammography से compare कर सकते हैं, देखने के लिए कोई abnormal finding तो नहीं है, very important, और जब भी mammography या ultrasound में कोई suspicious चीज दिखती है, कोई गाठ है, कोई चीज है जिससे पे शक हो रहा है, तो उसकी biopsy की ज चाल के चोटा सा उसका टुकडा tissue लिया जाता है, उससे जांच की जाती है, कि वो क्या है, biopsy के लिए obviously stereotactic या ultrasound biopsy की जा सकती है, सुई डालने के लिए, या कई बार अगर गांट बड़ी निकलती है, तो पुरी की पुरी गांट निकालने के लिए open biopsy ये चोटा सा operation भी जाता, mammography से रेडियेशन का खत्रा ना के बराबर very very low है, लेकिन अगर आप pregnant है, अगर आप breastfeed कर रहे हैं, तो आपको बताना है कि pregnancy में आपको कोई भी x-ray नहीं करना चाहिए, या फिर आपका breast करना ही पड़ा है, तो breast आपके जो पेट का area है, उसको फिर lead से cover किया जाएग lead apron से, ताकि वहाँ पर कोई भी radiation बच्चे तक ना पहुँचे, जी हाँ, नॉर्मली x-rays नहीं किया जाते, लेकिन करना ही पड़ा, मजबूरी है, उसके बगार पता नहीं चलेगा, तो lead का apron पहना जाता है, lead का apron, याद रखिए, routine screening technique है, mammography और ये और during pregnancy या breastfeeding के time पे नहीं क I hope आपको clear होई है, make sure कि ये हर female, दूसरी female को share करें, important information है, should be spread और जरूर बताना है, कोई भी सवाल है, जरूर लिखे आपके सवालों के जवाब देने की, पूरी तरह से कोशिश की जाएगी, thank you so much